तो गाइस जिस चीज़ का डर था <clears throat> फुकरा के फैंस को वही हो गई है, because honestly अगर देखा जाए, अ, यहाँ पे सब यही बात बोलते हुए नज़र आते हैं, चाहे एल्विश खुद हो वो भी यही बात बोलता हुआ नज़र आता है कि फुकरा इस जंगल में पहले दिन से है, उसने मुझसे बहुत ज़्यादा गेम देखी है, सरवाइव किया है, झेला है, तो वो डिज़र्व करता है शो जीतना। और तुम्हें मैं एक चीज़ बताता हूँ, यहाँ पे एंड ऑफ the day अगर वोटिंग पे बात आती है ना, तो वोटिंग के केस में भाई सिर्फ नंबर्स मैटर करते हैं, और नंबर्स की गेम तुम्हें यहाँ से पता लग जाएगी कि वीक सेवन में एक बार फिर से elvish yadav बहुत बड़े मार्जिन से आगे निकल गया, बहुत बड़े मार्जिन से। मतलब एक होता है ना कि हाँ चलो हेल्दी कंपटीशन हुआ, कहीं पे आप थोड़े बहुत वोट्स के मार्जिन से, पाँच दस परसेंट वोट्स के मार्जिन से उसे ले गए, ठीक है, या फिर हम कहें कि जैसे जैसे वोट बढ़ता रहा, पहले तीन लाख पे कम का डिफरेंस था, एक मिलियन पे कम का डिफरेंस, थोड़ा डिफरेंस बढ़ गया, जैसे जैसे वोट का नंबर बढ़ा है वैसे वैसे बीच का डिफरेंस बढ़ा है। तो मतलब अगर आप बात करो ट्वीट्स की, तो भाई एक पॉइंट नौ मिलियन ट्वीट्स आए हैं elvish yadav the boss के लिए, उसके बाद fukra insaan के लिए आए वन पॉइंट फोर मिलियन ट्वीट्स। तो मतलब बड़ा क्लियर है कि एक स्ट्रॉन्ग फैन बेस, एक कट्टर dedicated fan base for Elvish Yadav is there. यार देखो सभी को पता है, चाहे वो ट्रिगर्ड के फॉलोअर्स हैं, चाहे वो, अ, एल्विश के फॉलोअर्स हैं, चाहे वो फुकरे के फॉलोअर्स हैं, कि ये दोनों bigg boss में हैं। हाँ, वोट अपील स्पेसिफिकली करी जाएगी हर चीज़ के लिए, ये हम एक्सपेक्ट करके चलेंगे तो बात अलग है। वोट अपील तो भाई सीधी सीधी सी बात है, हर कॉन्टेस्ट में अपने अपने स-, अपने अपने फेवरेट को वोट करो, ट्वीट करो, तो वो करना ज़रूरी है। प्लीज़ do that, चाहे वो फुकरा है चाहे वो एल्विश है, इसकी वेट मत करो कि वो वोट की अपील करेंगे। हर तरीके से आपको अपने स्टार को अच्छे तरीके से प्रमोट करना है, सपोर्ट करना है, प्लीज़ कीजिए। एंड यहाँ पे मैं वही कहूँगा कि अगर आप कहो ना कि it should not be fair that Elvish is not a winner, end of the day जब कंटेस्टेंट bigg boss में जाता है, जब भी कंटेस्टेंट bigg boss में गया है, उसे ये बात बोली जाती है कि there will be a wild card entry. तो कहीं पे भी ये बोल देना कि अनफेयर होगा कि वाइल्ड कार्ड डिजर्व नहीं करता, मैं ये बात बिल्कुल डिनाई करता हूँ। एंड ऑनेस्टली हाँ, ये बोल सकते हो इस टाइम पे फुकरा ज़्यादा डिजर्व करता है honestly, but wild card deserve नहीं करता, ये बोल देना सरासर गलत है, क्योंकि वाइल्ड कार्ड इस शो के फॉर्मेट में आता है और हर एक कंटेस्टेंट को पहले बताया जाता है कि wild cards are also equal as a contestant. अब एंड ऑफ the day यहाँ पे फाइट हो रही है कि किसके फैंस बहुत अच्छे से सपोर्ट कर पा रहे हैं। अब बॉस मीटर की मैं अगर बात करूं, बहुत बड़ा मार्जिन, पहले ये मार्जिन पचास हज़ार वोट्स का था, उसका था, ट्वीट्स का था, फिर ये मार्जिन एक लाख सत्तर हज़ार ट्वीट्स का हुआ, <coughs> फिर ये मार्जिन हुआ चार लाख ट्वीट्स का, अब हुआ ये पाँच लाख ट्वीट्स का डिफरेंस। तो मतलब ये डिफरेंस बड़ा है। This can be a problem for Fukra fans, यानी कि पांडा गैंग के लिए यहाँ पे प्रॉब्लम हो सकती है। अभी अपने सॉक्स अप कर लो, लिटरली तैयार हो जाओ कि every battle should be taken seriously. Don't wait के आपको ट्रिगर्ड अपील कर देगा, डोंट वेट के आपको लक्ष्य क्या नाम है बाकी सारे यूट्यूबर्स अपील करेंगे। जिसको आप पसंद करते हो दबा के वोट करो, सपोर्ट करो, ट्वीट्स करो, लिटरली ट्रेंडिंग में रखो इन लोगों को। और लाइक मैं आपको बता रहा हूँ, लाइक दोनों के बीच में अगर फाइट होती है फाइनल की, जो कि होनी ही होनी है, वहां पे सिर्फ नंबर मैटर करेगा, वहां पे ये मैटर नहीं करेगा कौन पहले से है कि और कौन बाद में है। तो ये चीज़ पूरे तरीके से ध्यान में रखना। अगर दोनों फिनाले में है तो दोनों इक्वली डिजर्विंग हैं, ये भी दिमाग में होना चाहिए। मैं मानता हूं फुकरा वहां पे है, वो बेटर डिजर्विंग है, लेकिन सिर्फ वाइल्ड कार्ड होने की वजह से हम ये बोल दें कि एल्विश डिजर्विंग नहीं है तो ऐसा सरासर गलत है। क्योंकि जब एल्विश वहां पे एंटर हुआ almost Bigg Boss house dead हो चुका था, उसको जगा के लात मार के टुई में जगाने वाला एल्विश है। तो ये भी एक फैक्ट है। अगर आगे शो देखने लायक बना है तो एल्विश की एंट्री के बाद बना है, नहीं तो वो भी नहीं था। तो गाइज लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। इस वीक का जो विनर रहा है बॉस मीटर पे एल्विश रहा है, एंड अगली बार सपोर्ट करो, <coughs> वेट मत करो अपील का, सपोर्ट करो, चाहे फुकरे को करो चाहे एल्विश को करो। अब हेड ऑन गेम है भाई, अब हेड ऑन गेम है। तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। मेरे लिए तो यूट्यूबर कम्युनिटी में आएगी, मैं तो खुद तो कंटेस्टेंट हूँ नहीं जो मैं बोलूँ कि नहीं मेरा जीतना ज़रूरी है, लेकिन मेरे लिए दोनों भाइयों में से कोई जीते, मेरे लिए यूट्यूब कम्युनिटी में ट्रॉफी आएगी तो हमारे लिए वो प्राउड मोमेंट होगा कि यूट्यूब कम्युनिटी यानी कि हमारी कम्युनिटी ने बॉलीवुड जैसी दोगली और नेपोटिज्म फेवरेट कम्युनिटी को हरा दिया। समझ रहे हो? तो ये एक बहुत बड़ी चीज़ है। तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। Will see you tomorrow. Tomorrow नहीं, रात को साढ़े दस बजे लाइव पे मिलता हूँ बहुत जल्दी।